लाल्ची सेर की कहानी गर्मी के एक दिन में चंगल के एक सेर को बहुत चोरों से भुख लगी इसलिए वो इतर उतर खाने की तलास करने लगा कुछ देर खोजने के बाद उसे एक खरगोस मिला लेकिन उसे खाने के बदले में उसे उसने छोड़ दिया क्योंकि उसे वो बहुत ही छोटा लगा फिर कुछ देर टुटने के बाद उसे रास्ते में एक हिरन मिला उसने उसको पिछा किया लेकिन वो बहुत खाने की तलास कर रहा था ऐसे में वो ठक गया था जिसके कारण वो हिरन को पकड़ नहीं पाया जब उसे कुछ भी खाने को नहीं मिला तब वो वापस उस खरगोस को खाने के विसे में सोचा वहीं जब वो वापस उसी स्थान में आया था उसे वहाँ पर कोई भी खरगोस नहीं मिला क्योंकि वो वहाँ से चा चुका था अब सेर काफी दुखी हुआ और बहुत दिनों तक उसे भुखा ही रहना पड़ा इस कहानी से हमें यहां सिख मिलती है कि अत्यातिक लोब करना कभी भी फल दायक नहीं होता है उख झाले पल मैं यजरी उन्या झाले सिख मिलतीक भाउ दातिक विं तक breaking कि वियलती है इसन करते इसा जने इसे भी सेर को और वोब करें गवां यहां यहां अनोहीं होता है कि अवोता है, इस अनग्यातिक उसाова है झाल झाल